हेलो स्टूडेंट, आज हम इस क्लास के अंदर अनंत स्पर्शियों की बात करते हैं, यानी Asymptotes की। तो देखो Asymptotes क्या होते हैं? अनंत स्पर्शीय। स्टूडेंट नाम से ही दिख रहा है कि कोई वक्र को अनंत पे स्पर्श करे तो वो रेखा उसके अनंत स्पर्शी कहलाती है। परंतु होता क्या है कि स्टूडेंट कि कोई भी वक्र है हमारे पास, कोई भी कर्व है, उस कर्व के कोई बिंदु है जो अनंत की ओर गतिशील है उस कर्व के अंदर, तो हम मान लेते हैं वो पॉइंट P है। तो यहाँ पे कोई भी स्पर्श रेखा होगी स्टूडेंट, तो इस P की इस रेखा से जो लंबवत दूरी होगी स्टूडेंट, वो लंबवत दूरी क्या हो जाए, जीरो। इसका मतलब ये जो रेखा है वो इस पॉइंट P पे टच करे यानी स्पर्श करे, तो ये इसकी क्या हो जाएगी, स्पर्श रेखा। लेकिन वो पॉइंट का होना चाहिए अनंत पे। तो स्टूडेंट ये अपना वैसे संभव तो नहीं है क्योंकि हमारे पास जो ग्राफ होता है वहाँ पे इसको प्रदर्शित करना सिद्ध नहीं हो सकता, क्योंकि अनंत पे कोई पॉइंट लेना है और अनंत पे हम ले नहीं सकते। लेकिन डेफिनेशन से इसको क्या इस प्रकार व्यक्त करते हैं कि कोई वक्र पे कोई बिंदु है वो अनंत की ओर चल रहा है, तो वहाँ पर उस बिंदु पर कोई सरल रेखा से लंबवत दूरी होगी वो जीरो की ओर अग्रसर चले तो वो रेखा उसकी क्या हो जाती है, अनंत स्पर्शी हो जाती है। तो देखो डेफिनेशन क्या रहेगी स्टूडेंट, परिभाषा का ध्यान रखना, एग्जाम में पूछी जाती है सेक्शन ए में। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, अपने बात करते हैं कि जब किसी वक्र के लिए, जब किसी वक्र का कोई बिंदु P वक्र के अनुदिश अनंत की ओर, तो वक्र का अनंत की ओर चले और ऐसा होने पर, ऐसा होने पर किसी सरल रेखा से P की लंबवत दूरी यानी परपेंडिकुलर जो डिस्टेंस होगी स्टूडेंट, लंबवत दूरी शून्य की ओर अग्रसर यानी टेंड्स टू जीरो हो तो वह सरल रेखा जो स्ट्रेट लाइन है स्टूडेंट वक्र की अनंत स्पर्शी कहलाती। तो स्टूडेंट ये अपने वक्र की क्या हो जाएगी, अनंत स्पर्शी कहलाएगी। कब कहलाएगी, जब कोई वक्र है उसके कोई बिंदु है वो वक्र के अनुदिश अनंत की ओर गतिमान है तो उस बिंदु पर किसी रेखा से लंबवत दूरी होगी जो शून्य की ओर अग्रसर हो तो वो स्पर्श रेखा उसको टच कर जाएगी और कहाँ पे करेगी, अनंत बिंदु पे, तो वो स्पर्श रेखा क्या कहलाएगी, अनंत स्पर्शी कहलाएगी। तो ये ध्यान रखें स्टूडेंट, कहाँ पे स्पर्श कर रही है, अनंत पे, तो ये अनंत स्पर्शी कहलाती है। अब बात आती है तिर्यक अनंत स्पर्शी, अनंत स्पर्शी क्या होगी स्टूडेंट, ऑब्लिक क्यों बोलते हैं इनको, Asymptotes। तो क्या डेफिनेशन होगी, जो अनंत स्पर्शी अक्षों, अक्ष कौन से, Y axis and X axis के समांतर नहीं होती है वह तिर्यक अनंत स्पर्शी कहलाती है। तो ये अपने पास आ जाएगी तिर्यक ऑब्लिक्यू Asymptotes. कब होगी, जो कोऑर्डिनेट एक्सेस है उनके पैरेलल नहीं हो, यानी कि कहने का मतलब पैरेलल कौन सी होती है, जैसे स्टूडेंट हम एक्सपोनेंशियल ग्राफ देखें तो एक्सपोनेंशियल ई की पावर एक्स का कोई लॉग एक्स के ग्राफ किस प्रकार, इस प्रकार से होते हैं। तो ये क्या होंगे, तो हम कहते हैं कि ये कहीं अनंत पे जाके एक्स एक्स को स्पर्श करेगा, तो ये एक्स एक्सेस इसकी स्पर्श रेखा होगी, कहाँ पे होगी, अनंत पे होगी। उसी प्रकार कोई और भी हो सकता है कि इस प्रकार का हो, तो इसके लिए ये कोई अनंत पे छुएगा इसको, तो ये इसके क्या है, ये अनंत स्पर्शी एक्स एक्स के समांतर होगी। लेकिन कई स्पर्श रेखाएं होती है जो एक्स और वाई को क्रॉस कर जाए और वहाँ पे वो वक्र अनंत पे कोई बिंदु को पर उसको स्पर्श करे तो वो तिर्यक स्पर्श रेखा कहलाती है, यानी तिर्यक अनंत स्पर्शी कहलाती है। तो स्टूडेंट ये अपने तिर्यक अनंत स्पर्शी जो एक्स अक्ष के और वाई एक्सेस के समांतर नहीं हो तो वह तिर्यक अनंत स्पर्शी कहलाती है।
तो यानी कि हमारे पास अनंत स्पर्शियों के दो पार्ट आ गए, एक तो तिर्यक अनंत स्पर्शी और एक एक्सों के समांतर अनंत स्पर्शी। तो समांतर तो एज it is है, डेफिनेशन की कोई बात ही नहीं है, सीधा समझना है कि एक्स अक्षों के समांतर जो अनंत स्पर्शी होती है वो समांतर अनंत स्पर्शी कहलाती है एक्सों के, और जो नहीं होती है वो तिर्यक अनंत स्पर्शी यानी ऑब्लिक्यू Asymptotes कहलाती है। तो यह तो बात हुई डेफिनेशंस की। अब बात करते हैं किसी भी वक्र के लिए अनंत स्पर्शी का अस्तित्व है या नहीं है, तो वो कैसे ज्ञात होगा। तो स्टूडेंट सबसे पहले देखो, नेक्स्ट बात करते हैं टॉपिक की कि अनंत स्पर्शी के लिए, अनंत स्पर्शी के लिए या अनंत स्पर्शी के अस्तित्व के लिए प्रतिबंध, प्रतिबंध। तो क्या होगा स्टूडेंट, क्या प्रतिबंध होना चाहिए कि उस वक्र के लिए वो अनंत स्पर्शियां होगी। तो देखो सबसे पहले कोई वक्र होगा तो हम लेते हैं माना वक्र y बराबर एफ एक्स, इक्वेशन फर्स्ट। तो इसके लिए देखो कि किसी बिंदु P x y पर स्पर्श रेखा का समीकरण क्या हो जाएगा स्टूडेंट, हम पहले पढ़ के हैं y capital Y minus small y equal to d by d x capital X minus small x. तो स्टूडेंट इसको हम सॉल्व करेंगे तो क्या हो जाएगा, देखो capital Y equal to x d by d x plus minus का वाई इधर आएगा plus minus x d by d x, equation two. तो स्टूडेंट ये आ गया। अब हमें पता है कि ये स्पर्श रेखा वो अनंत स्पर्शी हो, यदि ये जो स्पर्श रेखा है वो इस वक्र के लिए क्या हो, अनंत स्पर्शी हो। तो इसके लिए देखो यदि वक्र एक की स्पर्श रेखा कौन सी, दो नंबर समीकरण से अनंत स्पर्शी, और हम मान लेते हैं वाई एक्स के समांतर भी नहीं है, नहीं हो तो जैसे जैसे P वक्र के अनुदिश कहाँ जाएगा स्टूडेंट, ये स्पर्श रेखा अनंत ही स्पर्श रेखा हो तो ये पॉइंट P होगा, जहाँ स्पर्श रेखा है तो P अनंत पे होगा, तो अनुदिश अनंत की ओर जाए। वाई एक्स के समांतर क्यों नहीं लिया स्टूडेंट, क्योंकि मैंने यहाँ वाई के जो गुणांक है, वाई का जो कोऑर्डिनेट है उसको लेते हुए समीकरण लिखी है। तो देखो जाए तो अनंत स्पर्शी के अस्तित्व के लिए, अब इसका अस्तित्व कब होगा, जब इन दोनों की वैल्यू होगी, क्योंकि स्पर्श रेखा है तो उसका भी एक कोई समीकरण होगा। तो देखो किस प्रकार के लिए d u by D x तथा y minus x d u by D x परिमित राशियाँ, क्योंकि स्टूडेंट x तो अपना जो कोऑर्डिनेट निर्देशांक है वो रहेगा, तो यहाँ पे जो गुणांक होंगे कोफिशिएंट, क्योंकि हमें सरल रेखा का समीकरण क्या होता है, y बराबर एम एक्स प्लस सी, तो यहाँ पे परिमित राशियाँ होनी चाहिए। फिर देखो तो इसका मतलब आता है यह है अनंत स्पर्शी के लिए अभीष्ट यानी रिजल्टेंट कंडीशन है या अभीष्ट प्रतिबंध है। तो ये तो हो गया हमारे पास प्रतिबंध। अब हम d u by D x के अकॉर्डिंग क्या मानते हैं कि वो राशि किस तरफ होनी चाहिए, तो देखो इसके आगे का पार्ट करते हैं स्टूडेंट। तो ये तो हमारे पास कंडीशन आ गई स्टूडेंट जब एग्जाम में पूछी जाए, लेकिन अब कंडीशन अपने न्यूमेरिकल बेस में ली जाए तो क्या होगी, तो तथा लिमिट एक्स टेंड्स टू किस तरफ जा रहा है स्टूडेंट, अनंत की ओर, तो यहाँ पे d u by D x है वो हमारे पास क्या हो जाएगा, ढाल होता है student d u by D x होता है वो हम टेन थीटा लेते हैं जिसको हमने एफ से, एम से व्यक्त किया, तथा क्योंकि किसी परिमित राशि के लिए होनी चाहिए तो हमने एम मान लिया। दूसरा limit x tends to infinity क्या हो जाएगा, y minus x d u by D x equal to c, constant है तो इसलिए अनंत स्पर्शी का समीकरण क्या हो जाएगा स्टूडेंट, y बराबर एम एक्स प्लस सी, जो एक सरल रेखा का समीकरण होता है। फिर देखो अगेन पुनः यदि ये राशियां अपने पास हो, limit x tends to infinity y minus x d by d x equal to c, तो मैं इसको इस प्रकार लिख दूं, limit x tends to infinity y upon x minus d by d x equal to limit x tends to infinity c upon x. X का मान स्टूडेंट इन्फिनिटी होगा तो ये क्या हो जाएगा, ज़ीरो। तो लिमिट हमें पता है घटाव का और प्लस के यानी योग का और घटाव के नियम का पालन करती है, तो यहाँ से हमारे पास क्या हो जाएगा, limit x tends to infinity y minus x y upon x limit x tends to infinity d by d x equal to zero. तो यहाँ से क्या हो जाएगा, limit x tends to infinity y upon x equal to limit x tends to infinity d by d x. ये हमने क्या मान रखा है स्टूडेंट, एम। तो हमारे पास प्रतिबंध क्या आ जाएगा, limit x tends to infinity y upon x equal to m. तो ये अपने पास हो तो इस स्थिति में यानी कि एम कोई परिमित संख्या, डी बाई डी एक्स की वैल्यू है, वाई, वाई अपॉन एक्स के अकॉर्डिंग वैल्यू है, तो हम कह सकते हैं कि उसका अस्तित्व है। वैसे हम यहाँ तक लिखेंगे स्टूडेंट, दो नंबर में पूछ ले और चार नंबर में प्रतिबंध पूछे तो आपको ये पूरा करना होता है। तो ये तो बात हुई अस्तित्व के लिए। अब बात करते हैं अनंत स्पर्शियाँ होती है तो कितनी हो सकती है किसी वक्र के लिए, तो वो बात करते हैं सबसे पहले। तो देखो अब देखो स्टूडेंट, नेक्स्ट बात करते हैं किसी वक्र की अनंत स्पर्शियों की मैक्सिमम संख्या यानी अधिकतम संख्या क्या होगी स्टूडेंट। तो स्टूडेंट यहाँ पे हमें एक बात ही ध्यान रखनी है कि n वे घात के एक बीजीय वक्र की अनंत स्पर्शियाँ अनंत स्पर्शियों की संख्या n से अधिक नहीं हो सकती, नहीं हो सकती। तो स्टूडेंट यहाँ पे मैक्सिमम आपके n घात का समीकरण है तो n ही अनंत स्पर्शियाँ हो सकती है, उससे कम हो सकती है लेकिन उससे ज़्यादा नहीं होगी। तो यहाँ तक अपने को बात रखना है कि कोई भी वक्र दिया, जैसे चार घात का हमें वक्र दिया गया है तो हाईएस्ट पावर फोर है तो उसकी चार अनंत स्पर्शियाँ हाईएस्ट हो सकती है, कम भी हो सकती है। तो उसके अकॉर्डिंग देखो, अब देखो नेक्स्ट टॉपिक, निर्देशांकों के समांतर अनंत स्पर्शियाँ, यानी एक्स एक्सेस और वाई एक्सेस है स्टूडेंट, उनके समांतर अनंत स्पर्शियाँ किस प्रकार ज्ञात करते हैं, तो उनके मेथड लिखते हैं स्टूडेंट। तो देखो सबसे पहले बात हमें ध्यान रखनी है एक्स एक्स के लिए, तो देखो एक्स एक्स के समांतर अनंत स्पर्शी वक्र के समीकरण, जो अपने को दिया हुआ समीकरण है, में x के उच्चतम घात जो हाईएस्ट पावर होगी, घात के गुणांकों या गुणांकों के वास्तविक एक घाती गुणनखंडों को शून्य के बराबर रखने पर प्राप्त समीकरण या अनंत स्पर्शियाँ एक्स एक्स के समांतर अनंत स्पर्शी होती है। तो स्टूडेंट हमें x के जो उच्चतम घात का कोई पद होगा उसके गुणांकों का एक वास्तविक एक घाती गुणनखंड लेंगे। तो यानी कि यदि x स्क्वायर में होगी टर्म तो हम प्लस माइनस का कोई फॉर्मूला लगा के एक घात के गुणनखंड बनाएंगे, जितने बन सके उन सभी को शून्य के बराबर रखेंगे और वहाँ से जो अपने को समीकरण या अनंत स्पर्शी जो प्राप्त होती है स्टूडेंट, अनंत स्पर्शी भी एक सरल रेखा ही है तो उसका समीकरण आएगा जो x x के समांतर अनंत स्पर्शी होती है। लेकिन शर्त क्या होगी, बशर्ते बशर्ते कि यह केवल मात्र अचर न हो, यानी केवल एक ही पद और कांस्टेंट नहीं हो, क्योंकि कांस्टेंट इक्वल टू जीरो हो जाता है जो कभी हो नहीं सकता। तो आपको x के उच्चतम घात में है तो यानी y का भी आपको पद लेना होता है हाईएस्ट पावर के अंदर, तो y इक्वल टू कोई कांस्टेंट वैल्यू आएगी, तो y इक्वल टू कोई कांस्टेंट वैल्यू है तो एक y एक्सेस जो x एक्सेस है उसके समांतर कोई स्पर्श रेखा या रे, सरल रेखा अपने को मिलती है जो अनंत स्पर्शी कहलाती है, किसके अकॉर्डिंग, x x के समांतर। इसी प्रकार b की y के लिए देखो, y x के समांतर अनंत स्पर्शी वक्र के समीकरण में y के उच्चतम घात के गुणांकों के वास्तविक एक घाती गुणनखंडों को शून्य के बराबर रखने पर प्राप्त समीकरण या अनंत स्पर्शी y x के समांतर अनंत स्पर्शी होती है।
बशर्ते कि यह केवल मात्र अचर यानी कि कांस्टेंट न हो। तो स्टूडेंट यहाँ पे y के उच्चतम घात होंगे उनके गुणांकों को ले लिया जाएगा। तो ये तो निर्देशांकों के समांतर अनंत स्पर्शी ज्ञात करने का जो तरीका है वो होगा। तो स्टूडेंट ये तो कोई भी वक्र दिया हुआ होगा उसके लिए हम समांतर अनंत स्पर्शियां इस तरीके से ज्ञात करेंगे। अब बात आती है तिर्यक अनंत स्पर्शियां किस प्रकार ज्ञात करते हैं, तो उनके लिए देखो, अब देखो स्टूडेंट किसी वक्र के लिए तिर्यक अनंत स्पर्शियां ज्ञात करते हैं तो किस प्रकार ज्ञात करेंगे। किसी वक्र की तिर्यक अनंत स्पर्शियां, तो क्या मेथड अपनाएंगे स्टूडेंट। देखो सबसे पहले तो यदि वक्र n घात का बहुपद हो तो हमें वक्र बीजीय वक्र दिया जाएगा x और y में, तो वो n घात का बहुपद हो तो क्या करेंगे स्टूडेंट, स्टेप बाय स्टेप देखो। सबसे पहले प्रथम स्टेप दिए वक्र के समीकरण की उच्चतम घात हाईएस्ट कितनी है n के पदों में x बराबर वन तथा y बराबर m रखकर बहुपद phi m n, sorry student m के पद होंगे क्योंकि y और x में होगा, और n घात ज्ञात करेंगे। दूसरी स्टेप सेकंड क्या करेंगे स्टूडेंट, फाई एन एम को शून्य के बराबर रखकर समीकरण phi n m equal to zero को हल करेंगे।
तो मूल m one m two dash dash n घात का है स्टूडेंट तो एन ही मूल प्राप्त होंगे, m three dash dash m n प्राप्त करते हैं। फिर स्टूडेंट थर्ड स्टेप, पुनः दिए वक्र की समीकरण में n माइनस वन घात के पदों में x बराबर वन तथा y बराबर m रखकर बहुपद फाइव एन माइनस एम ज्ञात करते हैं। तो स्टूडेंट यहाँ पे ये ज्ञात हो जाएगा। तो next step four c equal to minus five n minus one m, ये बहुपद अपॉन फाइव एन एम के रेस्पेक्ट स्टूडेंट डिफ्रेंशिएट करेंगे इसको, फाइव एन डैश एम में एम के मान रखकर संगत c one c two dash dash c n ज्ञात करते हैं। तो स्टूडेंट यहाँ पे एम वन रखेंगे तो सी वन आएगा, एम टू रखेंगे तो सी टू आएगा, एम एन रखेंगे तो सी एन आएगा। तो ज्ञात करते हैं। अब अभीष्ट अनंत स्पर्शियाँ क्या हो जाएगी स्टूडेंट, पहले अनंत स्पर्शी एम वन ज्ञात किया आपने तो ये हो जाएगा m one x plus c one, m one के रेस्पेक्ट में सी वन निकाला है स्टूडेंट। सेकंड क्या होगी, वाई बराबर m two x plus c two. तो इस प्रकार से कितनी एन घात का है तो एन अनंत स्पर्शी हो सकती है, हमने अभी पहले बात की थी, तो वाई बराबर m n x plus c n होगी। तो ये अपने पास एन अनंत स्पर्शियाँ हो सकती है अधिकतम। तो इस प्रकार से हम निकाल सकते हैं। लेकिन स्थितियाँ बात आती है स्टूडेंट, कई बार समीकरण सॉल्व करते हैं तो यहाँ पे जो अपने को एम के मान है वो सेम प्राप्त हो जाता है, तो उनके लिए स्पर्श रेखाएं भी सेम होगी नहीं, अलग अलग होती है। मान ये एम क्या है यहाँ पे tan theta d by d x, हम अभी पहले ही बात की थी, तो डी बाई डी एक्स यानी कि एंगल सेम हो सकता है लेकिन स्पर्श रेखाएं तो अलग अलग हो सकती है। तो कैसे होगी, तो उनके मान कैसे ज्ञात करेंगे, तो स्टूडेंट आप इनको नोट कर लीजिए। अब हम बात करते हैं कि यदि सेकंड फर्स्ट स्थिति, तो इसी के आगे है स्टूडेंट, नेक्स्ट स्टूडेंट स्थिति फर्स्ट कि जब अपने पास हो नेक्स्ट, यदि phi n m equal to zero के कोई दो मूल यानी m के मान समान हो तो, जो अलग अलग है उनको तो इसी फॉर्मूले से निकालेंगे स्टूडेंट, जो समान होंगे उनके लिए तो c के मान समीकरण कौन सी होगी student, one upon two C square phi n double dash m, double dash का मतलब दो बार m के रेस्पेक्ट में यहाँ पे डिफ्रेंशिएट करना होगा, plus c phi n minus m dash m plus phi n minus two m, यानी कि इस प्रकार से हम घात घटती जाएगी और इस प्रकार से ये समीकरण होगी। तो यहाँ से देखो सी स्क्वायर होगा तो सी के दो मान ज्ञात होंगे, एम का मान तो सेम रहेगा लेकिन सी के मान चेंज हो जाएंगे, जो हम एग्जाम्पल में ही इसको क्लियर करेंगे स्टूडेंट। फिर बात आती है स्थिति सेकंड, यदि phi n m equal to zero के कोई दो मूल सॉरी तीन मूल समान हो, तीन मूल समान हो तो c के मान क्या हो जाएगा स्टूडेंट, वन अपॉन थ्री का factorial c cube phi n triple dash m, यानी तीन बार अवकलन करोगे student, plus one upon two factorial, student ये भी फैक्टोरियल में ही ले सकते हो, टू फैक्टोरियल टू ही होता है, c square n minus one जो बहुपद होगा उसका दो बार अवकलन m के रेस्पेक्ट में, plus c n minus two का एक बार डिफ्रेंशिएट m प्लस यहाँ से कितना हो जाएगा लास्ट में n minus three m equal to zero. तो इस समीकरण से c के तीन मान प्राप्त होंगे कि c cube, c square, c और कांस्टेंट पद। तो यहाँ से हमारे पास क्या हो जाएंगे, c के तीन मान आएंगे, तो c के तीन मान आएंगे तो तीन अनंत स्पर्शियाँ ज्ञात होगी। तो स्टूडेंट ये तो था अनंत स्पर्शियों के लिए बेसिक जानकारी। तो अब हम अगली क्लास में इससे रिलेटेड एग्जांपल्स और जो प्रॉब्लम्स दी हुई होती है वो सॉल्व करते हैं। तब तक आप पढ़ते रहिए। Thank you.